हमने देखा कि जब देश में केसेस में एक स्थायी पर बढ़ोतरी हो रही है तो ज़रूरी है कि हम इन्फेक्शन को अर्ली आइडेंटिफिकेशन सपोर्ट करने के लिए टेस्टिंग को और बढ़ाएं, जिसके तहत ही जहां 11 से 17 फरवरी वाले वीक में देश में औसतन 6.8 लाख टेस्ट किए गए थे, उसको बढ़ाते बढ़ाते अब हमने 3 टाइम्स इंक्रीज करते हुए ऑन एन एवरेज पिछले एक हफ्ते में 21 लाख के करीब test on a daily basis देश में किए जा रहे हैं। और एक स्थायी पर अगर हम देखें कि डेली बेसिस पर जो टेस्ट हो रहे हैं तो 19 मई को जहां देश में करीब 20 लाख टेस्ट हुए थे, यानी कि हमने 18-19 लाख से अधिक टेस्ट करने शुरू किए थे, अब हमने पिछले 26 मई को 22 लाख, जो कि अब तक का देश में सबसे अधिक टेस्ट हैं, 22,17,000 टेस्ट 2 दिन पहले देश में हुए। ऑन एन एवरेज पिछले 9 दिनों से देश में 20 लाख से अधिक टेस्ट डेली बेसिस पर किए जा रहे हैं। हमारा एफर्ट है कि हम किसी भी तरीके से इन्फेक्शन को अर्ली आइडेंटिफिकेशन को सपोर्ट करें ताकि केस को टाइम पर आइडेंटिफाई करते हुए उसका ट्रीटमेंट टाइमली शुरू किया जा सके। एक स्थायी पर जहां देश में फोकस किया गया कि हम टेस्टिंग को मल्टीफोल्ड बढ़ाएं, उसी के साथ ही कंटेनमेंट पर एफर्ट्स करने के कारण हम देख रहे हैं कि पिछले 3 हफ्तों से देश का ओवरऑल जो वीकली पॉजिटिविटी रेट है उसमें एक रिडक्शन आ रहा है। जहां 29 अप्रैल वाले सप्ताह में देश में एवरेज पॉजिटिविटी 21.5% थी, वह घटते घटते अब 10.45% ही रह गई है। इसी तरीके से अगर हम देखें तो पाते हैं कि जो weekly average moving average of case positivity हम पिछले 14 दिनों का देखें तो वह घटते घटते 10.93% आज के समय में है। और अगर हम पिछले 24 घंटों का ही डेटा एनालाइज करें तो पाते हैं कि देश की डेली पॉजिटिविटी पिछले 24 घंटे में 10% से भी कम, यानी कि 9.79% नोट की गई है और पिछले 3 दिनों से देश में ओवरऑल पॉजिटिविटी 10% से कम पाई जा रही है। इसी के साथ ही वैक्सीनेशन पर हमारे कंटिन्यूड एफर्ट्स हैं। हमारे जो मेन पिलर्स हैं ट्रीटमेंट से रिलेटेड, जिसमें हम कहते हैं test, track, treat, Covid appropriate behaviour and focus on vaccination, उसके तहत देश में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा जो फ्री सप्लाईज हैं उनके तहत अब तक हम 14.85 करोड़ लोग जो कि 45 वर्ष से अधिक आयु के उनको कवर कर चुके हैं। हेल्थ केयर वर्कर्स 1.65 करोड़ डोजेज दी जा चुकी हैं। फ्रंटलाइन वर्कर्स को 2.37 करोड़ डोजेज दी जा चुकी हैं। और साथ ही जो लिबरलाइज पॉलिसी के तहत जिसमें कि 18 से 44 साल के लोगों के लिए भी वैक्सीनेशन ओपन किया गया था, वह भी अब स्टेबलाइज हो रहा है और अब करीब 1.39 करोड़ डोजेज देश में उस एज ग्रुप को भी दी जा चुकी हैं।
जरूरी है कि एक स्थायी पर जब हम वैक्सीनेशन को बढ़ावा दे रहे हैं, तब भी जैसे कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने हमेशा कहा है, दवाई भी ढिलाई नहीं, तो उसके तहत अगर हमें कोरोना को मैनेज करना है तो दवाई यानी कि टीका के रूप में अगर हमारे को टीका भी लगे तब भी कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर यानी कि प्रॉपर सैनिटेशन, 2 गज की दूरी और मास्क का उपयोग हम कंटिन्यूड बेसिस पर करते रहें।